उनका?
उनका ये घर है और वो घर है। हमेशा इस नज़र से देखा करता था जैसे दुश्मन दुश्मनी
मेरे बेटे को गाली गलौज करके भगा दिया करते थे।
क्या करते थे, बावरिया का है, चल भगी यहाँ से, बाँस का है, चल यहाँ से।
गुनाहगार यही है यही है गुनाहगार गुनाहगार यही है मेरे बेटे का कातिल। और कोई नहीं हो सकता मेरे बेटे का कातिल।
सर हमारे को न्याय चाहिए न्याय हमारा बच्चा मार के पटका हुआ है सर हमारा।
जी किसी को डायरेक्ट नाम भी है?
सर ये अड़ोसी पड़ोसी देखने वाले पुलिस आती है तब तो ये भक्का जाते हैं और वैसे कोई नहीं आता सर के नाम पुलिस के आते ही सफ़ाई देना शुरू कर कर देते हैं। कभी ये कहते हैं कि ये करोट ले रखा था कभी ये कहते हैं कि नाम से ये तड़प रहा था कभी ये कहते हैं ये सीधा पड़ा था चौड़े के में बिल्कुल ये एक फुट की जगह में भी मतलब चौड़ा चपट में पड़ा था।
चोट वगैरह का कोई निशान था
कोई निशान नहीं था सर के नाम से उसमें। जरा सी मिट्टी थी बस मुँह में और कुछ नहीं था सर उसके में। बाल तक आते हाथ पैर में मिट्टी नहीं थी सर उसके।
उसके पहले कोई बॉडी में कोई शरीर में कोई दिक्कत तो
कुछ भी दिक्कत नहीं सर कोई परेशानी नहीं थी कोई दिक्कत नहीं थी बिल्कुल इस तरह बिल्कुल से सही था ठीक ठाक था।
स्वस्थ था पहले। इस बेटे का नाम क्या था? प्रियांशु। की मम्मी से करवाऊँगा और वो अच्छे से मेरे ख्याल से सीधम सीधा बात करेंगे। नमस्ते बहन जी।
नमस्कार जी
बहन जी प्रियांशु पहले आपकी उसमें जैसे था आपका बेटा है तो सब क्या है आपने मेरा स्वस्थ था कति?
जी बिल्कुल ठीक ठाक था मेरा बेटा।
कोई दिक्कत नहीं थी कोई
कोई भी परेशानी नहीं थी बिल्कुल स्वस्थ था।
हम्म।
हरिष्ट पुरुष था मेरा बेटा।
अच्छा एज बारह सालों की थी।
पूरा बारह साल का सत्ताईस दिसंबर को पूरा कंप्लीट उसका बर्थडे था सर। ट्वेंटी सेवन दिसंबर को मेरे बेटे का बर्थडे था।
दिसंबर से
उन्नीस तारीख को सर ये हादसा हुआ।
अब जन्मदिन से एक हफ़्ते पहले गुजर गया।
जी बिल्कुल।
तो बहन जी आपने सही सही में केला गया किसी पर शक है?
सर मेरे को यहाँ पे आए हुए डेढ़ साल हुए हैं। मैं चार अप्रैल को यहाँ पर हम आए थे रहने के लिए।
हम्म, वो कहाँ के आप लोग?
मैं प्रॉपर दिल्ली से हूँ और मेरा ससुराल बांसकेरा रोड उमरावाबाद है।
जी जी। तो क्या इनके साथ जिनके जिस इसके ऊपर आपने ये डाउट है या शक है या आपको पक्का यकीन है भाई इन्होंने मारा है तो क्या इनके साथ कोई दुश्मनी थी?
सर ऐसा हुआ कि नवंबर की बात है। यहाँ पर लाला को ये जगह बाने के लिए दी।
हम्म।
बाने के लिए दी कि जोतने के लिए दी।
हम्म।
और यहाँ पर पाँच साल से यहाँ पे लोग रह रहे थे।
हम्म।
उन्हों का नहाने धोने का पानी जस्ट कूड़ा भी यहीं पर डलता था।
हम्म।
वो यहाँ का अपने आप को राजा समझते थे कि हम हैं हमारे आगे कुछ नहीं।
हम्म।
नरेश संगी ने जब जोता को ये जगह दे दी जोतने के लिए तो जोता ये बोला कि भैया नहाने धोने का पानी और कूड़ा डाले डलना बंद हो गया।
हम्म।
ये चार घर हैं जो कूड़ा डालते थे और दो घर हैं जो नहाने धोने का पानी जाया करता था।
हम्म। हम्म।
इन्हों को रात को लड़ाई भी होया करती थी। पंद्रह दिन से ये लड़ाइयाँ चल रही थी पंद्रह दिन से मट्टी डल रही थी। एक बार डली पूरी ऊपर समेट दी गई थी और दोबारा से ये मट्टी डली है।
हम्म।
जो यहाँ पर एक प्रॉपर्टी डीलर आया, उससे मेरी बात हुई, मैं बोली आपने ये खरीद लिया? बोला मैंने ओले मोले भाव में खरीद लिया, आपको लेनी है?
हम्म। हम्म।
मैं बोली नहीं, हमारे पास है जगह रह, रहने को, हमें नहीं चाहिए चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो फिर बोले कि ठीक है, हम मिट्टी डलवा रहे हैं, यहाँ पे देखो कितनी गंदगी कर रखी है, मक्खी मच्छर पैदा हो रहा है, आपका बच्चा खेलेगा, हैं, पार्क की तरह बनेगा ये, बच्चे खेले कूदे।
हम्म। हम्म।
मैं बोली अच्छी बात है, मैं खुश हुई थी, पर पड़ोसी खुश नहीं हुए थे।
तो आप इसमें इन्वॉल्व कैसे हुए?
मैं इन्वॉल्व सर ऐसे हुई, मैं साइंस स्पोर्ट्स क्लब एनजीओ में मैं एक बच्चों बच्चों को पढ़ाती हूँ मैं, तो उस साइड में भी लाला ने ले रखा है खेत जोतने के लिए।
पढ़ाई कराने जाते थे। जी जी। हम्म।
जब वो लड़ाई होती थी, जब मेरे पास आता था, वो कहने लगे कि मैडम तुम्हारे पड़ोसी मेरे से रोज़ झगड़ा करते हैं पानी के वजह से, रात को नौ बजे भी आठ बजे भी लड़ाई मैंने देखी है, सुनी है। वो बोले कि भाई ऐसा कर दूंगा मैं, तुम यहाँ पे मट्टी क्या है, तुम्हारा मट्टी डलना बंद हो जाएगा। वो बोला कि मैं किसी से नहीं डरता, मैं जोतता हूँ, मैं खपात करता हूँ, खपात करूँगा तभी तो मुझे कुछ मिलेगा। वो कहने लगे एक महीने का समय दे दो, नहीं तो बहुत बुरा होगा। जब मैंने लाला से पूछा क्या बात हुई है, अगले दिन मैंने शुक्रवार को बात की, वो ये बोला कि भाई तेरे पड़ोसी यूँ जल भुन गए हैं, अंगूर खट्टे हैं, वो कब्जा करना चाहते थे, और मैं तुझे क्या बताऊं, अब तू खुद समझदार है, तू समझ जा।
कौन से पड़ोसियों का ज़िक्र है ये?
ये पड़ोसी महेंद्र का और क्या नाम है,
यहाँ उनका कौन सा घर है?
खुल के बोलो बहन जी।
मेरा ये घर है सर, उनका ये घर है और वो घर है।
हाँ, नहीं उनका। अच्छा।
इन्हों का नहाने धोने का आप जा सकते हो, पानी जा रहा है और उसने रास्ता भी रोका है।
हम्म हम्म। हम्म।
पर ये जो काकड़ की जगह है, ना तो संगी की है, ना इसकी है, ना अनिल की है।
हम्म। हम्म।
ये सोच रहे कि मैं कब्जा करूं, ये लाला ने खुद कहा कि वो कब्जा करना चाहता है तेरा पड़ोसी महेंद्र, लेकिन जब जगह को ना हथिया पाया तो अंगूर खट्टे बोले, अंगूर खट्टे हैं। वो तिल मिलाया हुआ था, वो बपसाया हुआ था। वो इसलिए बपसाया हुआ था कि जब उसका ट्रैक्टर फंस गया था रात को, मैंने दो बार उनकी मदद की थी। वो यहीं पर नौ बजे तक आग जला कर बैठा रहता था, वो दस बार तो चक्कर काटता था, निगाह हमारे पास रहती थी, हमेशा इस नज़र से देखा करता था जैसे दुश्म दुश्मनी कर ली हमने इन इनकी मदद करके।
तो अब आपको क्या लग रहा है कि उस मदद करने के बदले में आपके बेटे की जान गई है?
खुला दिख रहा है सर, मौका देख के फ़ायदा उठाया है। मैं हर बार बच्चे को अकेला छोड़कर जाया करती थी, ये पहली बार ही नहीं थी।
कोई वैसे कोई देखो बहन जी कुछ एविडेंस कुछ कुछ है, कुछ सबूत हैं, कुछ थोड़े मोटे।
आपका क्या मानना है कैसे मारा है उन्होंने?
पहले लड़ाई झगड़ा कुछ हुआ था?
सर लड़ाई झगड़ा यही है, दो थोकों की लड़ाई में हमें पीस दिया गया है।
अच्छा, तो अभी आप चाहते हो कोई अरेस्ट हुआ इस मामले में?
सर हमारी कोई सुनवाई नहीं है, हम कहीं जाते हैं धिक्कार कर भगा दिया जाता है।
हम्म।
क्यों? हम ऐसी कोटे से हैं, ये ऊंची जात से हैं, ये पैसे वाले हैं, हमारी तो सुनवाई हो ही नहीं रही सर।
ऊंची जात आपको मारे कब को?
हमें हमें क्या दिखाया जा रहा है, हमें ये दिखाया जा, हमें जो क्या कहते हैं, हमें भटकाया जा रहा है, लेकिन समझ में धीरे धीरे सब आता है।
सारा ये काकड़ की जगह है। कोई कहता है मैं कब्जा मैं कब्जा कब्जा करो ना कब्जा, लेकिन हमारी एकलौती संतान को क्यों मोहरा बनाया गया कि रोक दिया काम, रुक गया काम। आप देख सकते हैं, खुश हैं, इनका नहाने धोने का पानी अब भी यहीं जा रहा है, ऊपर से कूड़ा वैसे ही डल रहा है। इनका जैसे पाँच साल पहले चल रहा था, उनकी प्रक्रिया वही चल रही है, दोबारा से भी वही प्रक्रिया चल रही है।
पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही।
बिल्कुल भी कार्रवाई नहीं कर रही।
तो भाई मेरी प्रशासन से एक रिक्वेस्ट है, सबसे पहले तो भाई इस मामले की गहनता से जांच करी जावे। जो भी इस मामले में दोषी है, अगर आप अच्छे से जांच करोगे तो सब कुछ निकल के आ जाएगा और दोषी को जेल भी होगी। जी भाई साहब।
दूसरा, हमारे साथ जाति का भेदभाव भी करते थे पड़ोसी जी। मेरे बेटे को गाली गलौज करके भगा दिया करते थे।
हमेशा यही कहा करते थे, बावरिया का है चल भगी यहाँ से, बांस का है चल यहाँ से, धुतकारा जाता था।
हमारे से करीब डेढ़ साल से हमारे साथ कोई अच्छे व्यवहार से बातें नहीं करते थे।
तो भाई देखिए, मामला आप लोगों की समझ में आ गया होगा। जांच का विषय है, प्रॉपर अगर पुलिस इस मामले में जांच करेगी तो सब कुछ निकल के आ सकता है। कौन दोषी है, किस तरह से बेटे की जान गई है प्रियांशु।
दोषी नरेश संघी है, लाला है, महेंद्र है, मदन लाल शर्मा है और प्रेम देवी है।
अरेस्ट कोई नहीं,
अरेस्ट कोई नहीं है और मिट्टी डालने वाला ठेकेदार है। इनके सिवा मेरे मेरा दिल तहे दिल से गवाह देता है कि गुनाहगार यही है, यही है गुनाहगार, गुनाहगार यही है मेरे बेटे का कातिल,
इनका आत्मा रोती डले बाबूजी
और कोई नहीं हो सकता मेरे बेटे का कातिल।
इंसाफ कोई नहीं दे।
देखिए, जो प्रशासन है वो क्या काम कर रहा है भाई? प्रशासन का यही काम है कि भाई जहां अन्याय हो उसके साथ खड़े होकर उसकी जांच करे, जो दोषी हो उसको सजा दो। जिसका बेटा मरा है भाई वो तो रोन लग रहा है, माँ बाप आपके सामने खड़े खड़े फपक फपक कर रोन लाग रहे हैं। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सोचनी पड़ेगी इस मामले।
मेरा एक बारह साल का बेटा था, दुनिया से एक ही बेटा था, एक ही।
कितने बच्चे थे?